नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, नयन का तद्भव शब्द क्या है? नयन का तद्भव शब्द होता है ऑप्शन डी नयन। पत्र का तद्भव शब्द क्या है? पत्र का तद्भव शब्द होता है ऑप्शन सी पत्ता। अंटी मारना का अर्थ क्या होता है? अंटी मारना, इसका अर्थ होता है ऑप्शन सी कम तौलना। क्या होता है? कम तौलना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी बिहारी भाषा की बोली नहीं है? ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ी। एक क्वेश्चन आपको बताना है, पावक का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि क्या हो सकता है। अंधे के आगे रोना का क्या अर्थ है? तो ऑप्शन बी व्यर्थ का प्रयत्न। व्यर्थ का प्रयत्न। अंधे के आगे रोना व्यर्थ का प्रयत्न। झांसी की रानी उपन्यास के लेखक कौन है? ऑप्शन ए वृंदावन लाल वर्मा। निम्न में से कौन सा पथिक का पर्यायवाची है? ये सभी मुसाफिर, पंथी और बटोही। शिष्ट का विलोम शब्द क्या होगा? तो शिष्ट का होता है अशिष्ट। क्या होता है? अशिष्ट। बच्चों को थपकी देकर सुलाने का गीत क्या कहलाता है? लोरी। अनुकूल में कौन सा समास है? ऑप्शन सी हो जाएगा अव्ययी भाव समास। कौन सा है? अव्ययी भाव समास। सत्पुरुष में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन डी सत उपसर्ग। तीन वर्ष उपन्यास के लेखक कौन हैं? भगवती चरण वर्मा। काली आंधी के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए कमलेश्वर। काली आंधी के रचयिता हैं कमलेश्वर। उसने कहा था कहानी के लेखक कौन हैं? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। निम्नलिखित में से कौन सी समूहवाचक संज्ञा है? ऑप्शन डी ये सभी, झुंड, सभा और सेना। सरस्वती का पर्यायवाची निम्न में से कौन नहीं है? ऑप्शन बी बाकी के तीन है शारदा, भारती और बागेश्वरी। निम्न में से कौन सूर्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ऑप्शन डी बाकी के तीन है खरांसु, तिमरारी और पतंग।
कपटी का विपरीतार्थक शब्द या विलोम शब्द क्या होगा? निष्कपट। उदात्त का विपरीतार्थक शब्द क्या है? उदात्त का हो जाएगा ऑप्शन सी अनुदात्त। अनुदात्त। इनमें कौन सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन ए, बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि विजय का हो जाएगा पराजय, मृदुल का कठोर, बिरहा का मिलन। पसीने से उत्पन्न के लिए एक शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए स्वेदज। क्या होता है? स्वेदज। जो पहरा देता है के लिए एक शब्द क्या होगा? प्रहरी। युग का निर्माण करने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा? युग निर्माता। क्या होगा? युग निर्माता। कहीं का नहीं रहना किस मुहावरे का अर्थ है? घर का ना घाट का। दो टूक बात कहना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन ए स्पष्ट कह देना। मुंह की खाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन सी बुरी तरह हारना। गर्दन उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो गर्दन उठाना मुहावरे का हो जाएगा ऑप्शन ए प्रतिवाद करना। प्रतिवाद करना। विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित आवारा मसीहा किसकी जीवनी है? शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है? ऑप्शन सी, देखिए इसमें है आ रहा है, बाकी देखिए था, थी और थी, ये सभी भूतकाल में, ऑप्शन सी भूतकाल में नहीं है। अगला है निम्नलिखित में से किस वर्ण का उच्चारण तालु से नहीं होता है? तो देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा का। अंतर्गत में कौन सी संधि है? अंतर्गत में जो संधि हो जाएगी ऑप्शन सी विसर्ग संधि। कौन सी हो जाएगी? विसर्ग संधि। निम्न में कौन एक तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द की बात करें तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी आम। तुलसीदास की रचना रामचरितमानस किस बोली की साहित्यिक रचना है? ऑप्शन ए हो जाएगा अवधि। जिस समास का पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है वह है ऑप्शन बी कर्मधारय समास। कौन सा हो जाएगा? कर्मधारय समास। शिष्टमंडल कौन सी संज्ञा है? ऑप्शन बी समूहवाचक संज्ञा।
पीली साड़ी दुकान से खरीदी है, इस वाक्य में विशेषण तथा विशेष्य क्रमशः हैं। ऑप्शन ए पीली साड़ी, पीली हो जाएगी विशेषण और विशेष्य हो जाएगी साड़ी। निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? ऑप्शन ए प्रशस्त। प्रशस्त को आप ऑप्शन ए की तरीका लिख सकते हैं, ना कि बी, सी और डी की तरह। क्या तुमने रोटी खाई, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये वाक्य देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो ये वाक्य हो जाएगा प्रश्नवाचक वाक्य। वह वस्तु जिसके आर पार ना देखा जा सके के लिए एक शब्द क्या होगा? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि क्या हो सकता है। शिकारी ने बाघ मारा, इस वाक्य में किस कारक के परसर्ग का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन ए कर्म कारक के परसर्ग का प्रयोग हुआ है। मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन बी आस। मिठास आस निकलना प्रत्यय, तो आस प्रत्यय हो जाएगा। अगला है जी नहीं भरना, मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा संतोष ना होना। जी नहीं भरना मतलब संतोष ना होना। जानबूझकर मुसीबत में पड़ना किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो ये है ऑप्शन ए आग में कूदना, आग में कूदना। विशेषण प्रयोग की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? ऑप्शन डी अनेक छात्र हिंदी जानते हैं, हिंदी नहीं जानते। मुगल किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन बी तुर्की भाषा का शब्द है। हिंदी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस भाषा में हुआ? भाषा की रचना में हुआ? फारसी भाषा। परिवार किस संज्ञा का उदाहरण है? ऑप्शन डी समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण है परिवार। यशोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मलहावे, जोई सोई कछु गावे, इन पंक्तियों में कौन सा रस है? ऑप्शन बी वात्सल्य रस। और आज का लास्ट है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? ज्योतिर्मय ऐसे लिखते ना कि ऑप्शन ए बी और डी की तरह। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक.